Hello guys, मैं हूं अंजलि और welcome है आप सबका मेरे चैनल में। गाइस आज मैं आपके साथ बहुत ही यमी और टेस्टी सी रेसिपी शेयर कर रही हूं bread और आलू की। इसे बच्चे भी मांग मांग के खाएंगे, बड़े भी बहुत ही पसंद करेंगे। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए bread के सारे आउटर पार्ट को हमने कट करके यानी तोड़ के निकाल लिया है। इसका हम क्रम्स बना के रख लेंगे। तो यहाँ पे bread रेडी है और आलू को हमने बॉयल करके ठंडा कर लिया। हमने वन के जी के करीब आलू लिया है क्योंकि फैमिली मेम्बर्स ज़्यादा हैं तो मैं सभी के लिए इस रेसिपी को बना रही हूँ, सबको बहुत ही पसंद है, इसलिए आप देख सकते हैं कि मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही हूँ। कटी हुई हरी मिर्च और दो बारीक कटा हुआ प्याज, हरा धनिया और कटा हुआ लहसुन हमने लिया हुआ है। अभी चल रहे हैं रेसिपी को शुरू करने। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आलू को ठंडा होने तक का वेट किया है मैंने। आलू ठंडा हो गया है, अब इसे हम कद्दूकस करेंगे। बारीक वाले ग्रेटर से हम इसे कद्दूकस कर लेते हैं, जिसमें ये होगा कि आलू के अंदर लम्स या गुठलियां नहीं रहेंगी। तो फटाफट से कर लेते हैं आलू को कद्दूकस। गैस पे हमने पैन रख दिया है जिसपे हमने मस्टर्ड ऑयल का यूज किया है। मस्टर्ड ऑयल हमने डाल दिया है। ऑयल थोड़ा सा मैंने ज़्यादा डाला है क्योंकि हमारे वहाँ ऑयल का थोड़ा खर्च ज़्यादा है, यूज ज़्यादा होता है। उसमें हमने जीरा डाल दिया है एक टेबल स्पून के करीब और कटा हुआ लहसुन डाल दिया मैंने। लहसुन और जीरे को अच्छे से क्रैकल कर लेंगे चलाते हुए। आप भी सोच रहे होंगे मैंने ऑयल ज़्यादा क्यों डाला है, क्योंकि आलू ज़्यादा है तो आलू एब्जॉर्ब करेगा तभी मसाला चटपटा बनेगा। अब कटी हुई हरी मिर्ची, मिर्ची तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा, कम या ज़्यादा जितना आपको पसंद हो। तो मिक्स कर लेते हैं इसे। अब इसमें हम ड्राई कढ़ी पत्ता का यूज कर रहे हैं। हमारे पास हरा था लेकिन ये ड्राई हो गया है, सूख गया है। और लास्ट में ऐड कर देंगे कटे हुए प्याज और शिमला मिर्च। आप गाजर का भी इसमें यूज कर सकते हैं, लेकिन मैंने गाजर नहीं लिया है, शिमला मिर्च लिया है, प्याज लिया है। टमाटर भी इसकी जगह ले सकते हैं। तो जो भी आपके पास वेजेस अवेलेबल हैं आप उसे यूज कर सकते हैं। तो मिक्स कर लेते हैं इसे अच्छे से और कवर करके इसे हम पका लेंगे। जब तक ये अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाएगा तब तक हमें इसे पका लेना है। तो यहाँ पे देखिए प्याज और कैप्सिकम सॉफ्ट हो गया, आलू भी कद्दूकस हो गया है। कद्दूकस किए हुए आलू किसमें डाल देंगे। आलू थोड़ा ज़्यादा है, स्पेस हमारे पैन का कम है, तो अगर ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं फ्रेंड्स तो बड़ी कढ़ाई का यूज करिएगा। थोड़ी सी दिक्कत होगी हमें इसे मिक्स करने में, लेकिन मैं मिक्स कर लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे हमने बहुत ही अच्छे से धीरे धीरे करके मिक्स किया है। अब इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे जिससे कि मसाला बहुत चटपटा बनने वाला है। पहला तो है नमक, और यहाँ पे हमने लिया है रोस्टेड जीरा और धनिया मिक्स पाउडर, हल्दी पाउडर, चाट मसाला एक टेबल स्पून के करीब। एवरेस्ट का चाट मसाला लिया है मैंने, घर पे भी बना के आप यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं मिक्स मसाले का यूज कर रही हूँ फ्रेंड्स। थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर यूज कर रही हूँ। तो मुझे स्पाइसी बहुत ही पसंद है, अगर आपको पसंद हो तो ही डालिएगा, नहीं तो ज़्यादा तीखा नहीं करिएगा। अब सभी को फिर वापस से मुझे मिक्स करना है, अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। ये देखिए यहाँ पे हमने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। मसाला बहुत ही चटपटा बना है, अगर हरा मटर है तो ज़रूर डालिएगा। यहाँ पे मैं टोमेटो केचप ले रही हूँ, होम मेड टोमेटो केचप है। मैंने इसकी रेसिपी अपने चैनल पे डाली हुई है, जाके ज़रूर वॉच करिएगा। तो दो चम्मच टोमेटो केचप मैंने इसमें डाला है। अब इसे मिक्स करेंगे, जिससे क्या होगा, थोड़ा सा मतलब नमकीन और मीठा वाला टेस्ट आएगा। और bread के साथ हम इसे बना रहे हैं तो टोमेटो केचप तो चाहिए ही चाहिए। चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे मसाले की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है क्योंकि मैंने bread भी ज़्यादा लिया हुआ है, इसीलिए। आप इसमें हरी मटर का भी यूज कर सकते हैं, प्याज के साथ उसे रोस्ट भून सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा मसाला रेडी हो चुका है। अभी हमें करना क्या है, इसे ठंडा होने के लिए रखना है दस मिनट के लिए। थोड़ा सा ये ठंडा हो जाए, बहुत ज़्यादा इसे ठंडा नहीं करना है। मसाला थोड़ा सा ठंडा हो गया है। अभी हम इसमें क्या करेंगे, एक bread के ऊपर एक टेबल स्पून के करीब मसाले को लगाएंगे और इसे अच्छे से कोट कर देंगे। पूरे bread के ऊपर अच्छे से फैला लेंगे और फैलाने के बाद आप चाहे तो दो से तीन चम्मच भी मसाला यूज कर सकते हैं, आपके ऊपर है, लेकिन मैं यहाँ पे तीन चम्मच ही मसाला यूज कर रही हूँ ताकि इसमें खाने पे पता चले कि हाँ bread के अंदर हमने मसाले अच्छे से कोट किए हुए हैं। तो इस तरह से bread के ऊपर लगा लेना है और पूरे bread पे फैला लेना है। और उसके ऊपर से थोड़ा सा मैं यहाँ पे रेड चिली सॉस यूज कर रही हूँ, जिससे कि ये चटपटा लगेगा। अगर टोमेटो केचप चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, मैं दोनों का यूज यहाँ पे कर रही हूँ। हरी धनिया की चटनी हो तो उसे भी आप इस पे फैला ले फैला सकते हैं। ऊपर से दूसरा bread चिपका देंगे और हाथों से थोड़ा सा इसे दबा देंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा ये नाश्ता बनके तैयार हो गया है। थोड़ा थोड़ा सा मसाला चारों साइड से लगा के अच्छे से लुक में, मतलब देखने में अच्छा लगे, इस तरीके से हम इसे सेट करेंगे।
तो I hope video आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो जैसे हमने एक bread को तैयार किया है, सेम उसी तरह से हम सारे bread के नाश्ते को तैयार कर लेंगे। और मसाले ज़्यादा हमने मतलब यूज़ किया। गैस पे हमने तवा रखा है और इसे रख देते हैं गर्म होने के लिए। ये सुबह के लिए झटपट बनने वाला बहुत ही हेल्दी नाश्ता है। सारे प्रोसेस आप रात में कर सकते हैं, मॉर्निंग में बस आपको सेकना रहेगा। तो हम देसी घी के साथ इसे बना रहे हैं, बहुत ही हेल्दी हो जाएगा ये। तो तीन से चार चम्मच हम घी डाल दिए तवे पे, पूरे तवे पे घी को अच्छे से फैला लेंगे। बहुत ही अच्छी वाली खुशबू आ रही है फ्रेंड्स। देखिए कम ना ऑयल है ना कुछ भी है, बहुत अच्छा bread का आलू का एकदम हेल्दी नाश्ता है ये। तो एक एक करके हम इस पे नाश्ते को रखेंगे, इतना ही रखेंगे जितना तवा पे स्पेस है। तीन से चार नाश्ते तो लगभग आ ही जाएंगे हमारे यहाँ पे। तो बना लेते हैं पहले तीन से चार नाश्ते सेक लेते हैं। बहुत ज़्यादा कड़क इसको रोस्ट नहीं करिएगा, हल्का सा सेकना है ताकि bread ताज़ा हो जाए। और मसाले तो वैसे पके हुए हैं, इसलिए मैंने मसाले को पका लिया बहुत अच्छे से, तो कोई भी इसमें कच्चापन नहीं आने वाला है। अब एक एक करके हम पलटेंगे इसे। उससे पहले हम थोड़ा सा इसमें और घी डाल देते हैं। घी के साथ आप बनाएंगे तो बहुत हेल्दी भी हो जाएगा और टेस्टी भी हो जाएगा। तो आप इसे ऑयल के साथ भी बना सकते हैं। तो ये देखिए आप, बहुत बढ़िया से हमने इसे सेक लिया है। सभी को अलट पलट करके यहाँ पे हम सेक लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने इसे अलट पलट करके अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अभी क्या करना है, इसे थोड़ा सा घी लगा के और दूसरी साइड भी अच्छे से सेक लेना है। तो यहाँ पे देखिए हमने इसे बहुत अच्छे से एकदम कुरकुरा करंची तक होने तक इसे हमने सेक लिया है। अब इसे हम फटाफट से निकाल लेते हैं। दूसरे बैच को भी हम सेम तरीके से फ्राई कर यहाँ पे सेलो फ्राई कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की रेसिपी, I hope आपको पसंद आई होगी। bread और आलू से बनी हुई एकदम चटपटी स्पाइसी रेसिपी। तो मिलती हूँ आप सभी से इसी तरीके से एक न्यू वीडियो एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.